ये आकाशवाणी रायपुर है। प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ मैं सुषमा श्रीवास। और अब पेश है आज के मुख्य समाचार। बिलासपुर इंदौर के बीच आज से शुरू हुई विमान सेवा। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल और केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने वर्चुअल रूप से किया शुभारंभ। राज्य सरकार ने तीन जिलों के कलेक्टरों के साथ ही तीन जिलों के पुलिस अधीक्षकों को आज बदल दिया है। इसके सहित तेरह आईएएस, सात आईपीएस और राज्य प्रशासनिक सेवा के बीस अधिकारियों के प्रभार में फेरबदल किया गया है। राज्यपाल अनुसुईया उइके अपने वर्धा प्रवास के दौरान आज महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय विश्व हिन्दी विश्वविद्यालय द्वारा आयोजित राष्ट्रीय संगोष्ठी के साथ ही दीपोत्सव में भी शामिल हुईं। और निर्वाचन आयोग ने आज से आकाशवाणी पर वर्षभर चलने वाले मतदाता जागरूकता कार्यक्रम मतदाता जंक्शन का शुभारंभ किया। अब समाचार विस्तार से। बिलासपुर से इंदौर के लिए आज से विमान सेवा शुरू हो गई है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल और केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने बिलासपुर इंदौर बिलासपुर विमान सेवा का आज वर्चुअल शुभारंभ किया। श्री बघेल ने रायपुर स्थित अपने निवास कार्यालय से और श्री सिंधिया ने नई दिल्ली से हरी झंडी दिखाकर विमान को बिलासपुर के चकरभाटा स्थित बिलासा देवी केवट हवाई अड्डा से रवाना किया। बिलासपुर इंदौर विमान सेवा के शुभारंभ अवसर पर मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कहा कि राज्य सरकार विमान सेवाओं के विस्तार के लिए हरसंभव प्रयास कर रही है। मुख्यमंत्री ने रायपुर स्थित स्वामी विवेकानंद विमानतल से अंतर्राष्ट्रीय विमान सेवा प्रारंभ करने और यहां अंतर्राष्ट्रीय कार्गो हब की स्थापना के लिए केंद्रीय मंत्री से आग्रह किया। कार्यक्रम की अध्यक्षता करते हुए केंद्रीय मंत्री श्री सिंधिया ने कहा कि केंद्र सरकार छत्तीसगढ़ में विमान सेवाओं के विस्तार के लिए हरसंभव मदद देने के लिए तत्पर है। बिलासपुर इंदौर के बीच यह विमान सेवा सप्ताह में चार दिन सोमवार, बुधवार, शुक्रवार, रविवार को उपलब्ध होगी। यह विमान सुबह ग्यारह बजकर पैंतीस मिनट से बिलासपुर से रवाना होगा और दोपहर एक बजकर पच्चीस मिनट पर इंदौर पहुंचेगा। वहीं इंदौर से यह विमान दोपहर एक बजकर पचपन मिनट पर रवाना होकर दोपहर तीन बजकर पैंतालीस मिनट पर बिलासपुर पहुंचेगा। आज पचास यात्रियों को लेकर यह विमान बिलासपुर से इंदौर के लिए रवाना हुआ। छत्तीसगढ़ को दो नई वंदे भारत ट्रेन की सुविधा जल्द मिलेगी। पहली ट्रेन बिलासपुर से संपर्क क्रांति रूट से होते हुए दिल्ली जाएगी। वहीं दूसरी ट्रेन गोंदिया से शुरू होकर रायपुर बिलासपुर होते हुए झारसुगड़ा पहुंचेगी। गौरतलब है कि अभी बिलासपुर से दिल्ली की यात्रा में अट्ठारह घंटे लग रहे हैं, लेकिन वंदे भारत से बिलासपुर से दिल्ली का सफर करीब चौदह घंटे में पूरा हो सकेगा। वहीं गोंदिया से चलने वाले वंदे भारत ट्रेन रायपुर से सिर्फ चार घंटे में झारसुगड़ा पहुंच जाएगी।
राज्य सरकार ने आज तीन जिलों के कलेक्टरों सहित भारतीय प्रशासनिक सेवा के तेरह अधिकारियों का तबादला कर दिया है। वहीं सात आईपीएस अधिकारियों के प्रभार में भी फेरबदल किया गया है। जारी आदेश के अनुसार जशपुर कलेक्टर रितेश कुमार अग्रवाल को छत्तीसगढ़ पाठ्य पुस्तक निगम के प्रबंध संचालक के पद पर नियुक्त किया गया है। वहीं रायपुर के मुख्य कार्यपालन अधिकारी रवि मित्तल को जशपुर कलेक्टर के पद पर पदस्थ किया गया है। वहीं बालोद कलेक्टर गौरव कुमार सिंह को पंचायत और ग्रामीण विकास विभाग का संयुक्त सचिव बनाया गया है। इसके अलावा कोरिया कलेक्टर कुलदीप शर्मा को बालोद जिले का कलेक्टर नियुक्त किया गया है। उनके स्थान पर सरगुजा जिले के विनय कुमार लहगेह को कोरिया जिले का कलेक्टर बनाया गया है। इसके साथ ही दंतेवाड़ा के मुख्य कार्यपालन अधिकारी आकाश छिकारा को जिला पंचायत रायपुर का मुख्य कार्यपालन अधिकारी बनाया गया है। वहीं बस्तर जिले के मुख्य कार्यपालन अधिकारी रोहित व्यास को भिलाई नगर निगम का आयुक्त बनाया गया है। वहीं राज्य शासन ने गरियाबंद, बेमेतरा के साथ ही गौरेला पेंड्रा मरवाही जिले के पुलिस अधीक्षकों को बदल दिया है। जारी आदेश के अनुसार अमित तुकाराम कांबले अब गरियाबंद, आई कल्याण एलेसेला बेमेतरा और यू उदय किरण गौरेला पेंड्रा मरवाही के नए पुलिस अधीक्षक होंगे। वहीं बेमेतरा के पुलिस अधीक्षक धर्मेन्द्र सिंह छवई को रायपुर में पुलिस अधीक्षक रेल बनाया गया है। इसके अलावा राज्य शासन ने नगर पालिका निगम भिलाई, दुर्ग, भिलाई चरौदा, बिलासपुर और बिरगांव के आयुक्तों को भी बदल दिया है। इसके साथ ही राज्य प्रशासनिक सेवा के बीस अधिकारियों के प्रभार में फेरबदल किया गया है। राज्यपाल अनुसुईया उइके अपने वर्धा प्रवास के दौरान आज महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिन्दी विश्वविद्यालय द्वारा आयोजित राष्ट्रीय संगोष्ठी में शामिल हुईं। अपने संबोधन में राज्यपाल ने कहा कि इस पवित्र भूमि से ही गांधी जी ने भारत के नवनिर्माण का स्वप्न देखा था। इस मौके पर राज्यपाल ने हिन्दी पखवाड़ा के अंतर्गत आयोजित विभिन्न प्रतियोगिता के विजेताओं को पुरस्कृत किया। कार्यक्रम में सुश्री उइके ने महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिन्दी विश्वविद्यालय के परिसर में डॉक्टर अंबेडकर उत्कृष्टता केन्द्र का शुभारंभ भी किया। वर्धा प्रवास के दौरान राज्यपाल ने आज सेवाग्राम स्थित बापू कुटी का भी भ्रमण किया। इस दौरान उन्होंने संपूर्ण सेवाग्राम परिसर को देखा और महात्मा गांधी के जीवन दर्शन से जुड़े विभिन्न स्थानों का अवलोकन किया। राज्यपाल आज महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिन्दी विश्वविद्यालय द्वारा गांधी जयंती के अवसर पर आयोजित दीपोत्सव में भी शामिल हुईं। खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। अभी वक्त है एक छोटे से विराम का। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी रायपुर से सुन रहे हैं। और अब आगे बढ़ते हैं।
बाकी के समाचारों की ओर। निर्वाचन आयोग ने आज से आकाशवाणी पर वर्ष भर चलने वाले मतदाता जागरूकता कार्यक्रम मतदाता जंक्शन का शुभारंभ किया। इस कार्यक्रम के अंतर्गत बावन कड़ियां होंगी और प्रत्येक की अवधि पंद्रह मिनट की होगी। यह कार्यक्रम हर शुक्रवार को Vividh Bharati FM rainbow, FM gold और आकाशवाणी के प्राइमरी चैनलों पर प्रसारित किया जाएगा। देशभर की तेईस भाषाओं में इस कार्यक्रम का प्रसारण होगा। मुख्य निर्वाचक आयुक्त राजीव कुमार ने आज नई दिल्ली में निर्वाचन आयुक्त अनूप चंद्र पांडेय और प्रसार भारती के मुख्य कार्यकारी अधिकारी मयंक कुमार अग्रवाल की उपस्थिति में इस कार्यक्रम का शुभारंभ किया। छत्तीसगढ़ विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष नारायण चंदेल ने जांजगीर चांपा के भैंसो गांव के गौठानों का निरीक्षण किया। उन्होंने आरोप लगाया कि इस गौठान में बीते एक महीने में नब्बे गायों की मौत हुई है। गौठान से बारह गायों का कंकाल भी मिला है। श्री चंदेल ने राज्य सरकार पर आरोप लगाते हुए कहा कि गौठानों में गायों की देखरेख के लिए भोजन पानी सहित उचित व्यवस्था नहीं की गई है। श्री चंदेल ने कहा कि इस मामले की उच्च स्तरीय जांच कराई जानी चाहिए। उन्होंने कहा, इस मुद्दे को आगामी विधानसभा सत्र में भी उठाया जाएगा। सुकमा जिले में कांकेर लंका के रंगईगुड़ा गांव में पिछले दो दिनों में चार ग्रामीणों की अज्ञात बीमारी से मौत हो गई है। बताया जाता है कि मृतकों में दो की उम्र करीब सत्तर वर्ष है, वहीं दो अन्य युवकों की भी मौत हुई है। इन युवकों के हाथ पैर में सूजन की शिकायत के बाद उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया था, जहां इन युवकों की हालत और बिगड़ गई। जिला कलेक्टर हरीश एस ने इस मामले को गंभीरता से लेते हुए गांव में चिकित्सकों को जांच के लिए भेजने के निर्देश दिए हैं। छत्तीसगढ़ सहित देशभर में आज दुर्गा अष्टमी श्रद्धा और धार्मिक उल्लास के साथ मनाई जा रही है। राजधानी रायपुर सहित प्रदेश के विभिन्न शक्तिपीठों और मंदिरों में आज हवन पूजन का विशेष कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है। इस बीच पचहत्तर दिनों तक चलने वाले विश्व प्रसिद्ध बस्तर दशहरा पर्व के तहत पांच दिवसीय रथ परिक्रमा संपन्न हो गई। रथ परिक्रमा के दौरान बस्तर पुलिस द्वारा परंपरागत तरीके से मां दंतेश्वरी के सम्मान में सलामी दी गई। गौरतलब है कि पिछले दो वर्षों से यह सलामी महिला पुलिस बल और महिला पुलिस बैंड द्वारा दी जा रही है। और अब पेश है मौसम का हाल। प्रदेश में अगले 24 घंटों के दौरान अनेक स्थानों पर हल्की से मध्यम वर्षा होने अथवा गरज चमक के साथ छींटे पड़ने की संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार एक निम्न दाब का क्षेत्र पश्चिम मध्य बंगाल की खाड़ी और उसके आसपास स्थित है। इसके साथ ही ऊपरी हवा का चक्रीय चक्रवाती घेरा भी विस्तारित है। इसके असर से कल प्रदेश में एक दो स्थानों पर गरज चमक के साथ भारी वर्षा होने और कुछ स्थानों पर वज्रपात होने की चेतावनी भी दी गई है।
अब कुछ खबरें संक्षिप्त में। केंद्र सरकार ने रेलवे कर्मचारियों के लिए दशहरे से पहले अठहत्तर दिन के बोनस को मंजूरी दे दी है। राज्य सरकार ने बड़े पैमाने पर उद्योग और सहकारिता विभाग के अधिकारियों के तबादले की सूची जारी की है। स्वास्थ्य विभाग ने रायपुर, धमतरी, गरियाबंद और दंतेवाड़ा सहित 26 जिलों के मुख्य चिकित्सा और स्वास्थ्य अधिकारियों का तबादला कर दिया है। सुकमा में पुलिस नाट्य मंडली ने आज गादीरास के साप्ताहिक बाजार में ग्रामीणों के बीच स्थानीय भाषा में आधारित नाच गाने के माध्यम से ग्रामीणों को माओवादी विचारधारा से दूर रहने, अंदरूनी क्षेत्रों में चल रहे विकास कार्यों में सहयोग करने और शासन के महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ उठाने के लिए प्रेरित किया गया। कोरिया पुलिस ने आज हमर बेटी हमर मान कार्यक्रम का आयोजन कर महिला पेट्रोलिंग वाहन लॉन्च करने के साथ ही इमरजेंसी हेल्पलाइन नंबर जारी किया। दंतेवाड़ा में समाज कल्याण विभाग द्वारा नुक्कड़ नाटक कला जत्था के माध्यम से हाट बाजारों में कार्यक्रम का आयोजन कर लोगों को नशे से होने वाले दुष्परिणामों को बताकर नशा मुक्ति के लिए प्रेरित किया जा रहा है। रायगढ़ जिले के चक्रधर नगर में दो दिन पहले कट्टे की नोक पर ट्रेलर चालक से मारपीट कर तैंतीस टन सरिया समेत ट्रेलर लूटने के मामले में पुलिस ने चार आरोपियों को गिरफ्तार किया है। जांजगीर चांपा जिले में पुलिस ने सोशल मीडिया पर चाइल्ड पोर्नोग्राफी अपलोड करने के आरोप में सत्ताईस मामले दर्ज कर दो नाबालिग सहित बीस आरोपियों को गिरफ्तार किया है। मुंगेली जिले की लोरमी पुलिस ने मोटरसाइकिल में से गांजा की तस्करी कर रहे दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है। इनके पास से पचास हजार रूपये कीमत का करीब छह किलो गांजा बरामद किया गया है। दुर्ग पुलिस ने भारत साउथ अफ्रीका के बीच कल हुए क्रिकेट मैच में सट्टा खिलाने के आरोप में नौ ऑपरेटरों को गिरफ्तार किया है। पुलिस के मुताबिक ये लोग चालीस बैंक खातों से करोड़ों रूपये का लेनदेन कर रहे थे। और गुजरात के गांधीनगर में आयोजित छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल में कल छत्तीसगढ़ के खिलाड़ियों ने तलवारबाजी में रजत पदक हासिल किया है। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। बिलासपुर इंदौर के बीच आज से शुरू हुई विमान सेवा। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल और केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने वर्चुअल रूप से किया शुभारंभ। राज्य सरकार ने तीन जिलों के कलेक्टरों के साथ ही तीन जिलों के पुलिस अधीक्षकों को आज बदल दिया है। इसके सहित तेरह आईएएस, सात आईपीएस और राज्य प्रशासनिक सेवा के बीस अधिकारियों के प्रभार में फेरबदल किया गया। राज्यपाल अनुसुईया उइके अपने वर्धा प्रवास के दौरान आज महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिन्दी विश्वविद्यालय द्वारा आयोजित राष्ट्रीय संगोष्ठी के साथ ही दीपोत्सव में भी शामिल हुई। और निर्वाचन आयोग ने आज से आकाशवाणी पर वर्ष भर चलने वाले मतदाता जागरूकता कार्यक्रम मतदाता जंक्शन का शुभारंभ किया। इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।